तो दोस्तों फाइनली आज हमारे साथ है All New Toyota Velos आज Toyota ने अपनी एक Mini Innova हमारे सामने पेश करी है Toyota Velos Toyota की एक 7-setter Premium MPV कार है डीटियल में समझेंगे क्या नए-नए features के साथ आती है क्या इसका पूरा segment है इस गाड़ी की अगर आप लंबाई को देखेंगे तो यहाँ पर आपको 4.4 मिटर लंबी यह गाड़ी मिलती है सीधा competition देखेंगे तो इंडिया में जो आपको Maruti Suzuki की XL6 मिलती है यह गाड़ी उसके साथ compete करती है लेकिन जो feature front है जो premium appeal है इस गाड़ी का वो XL6 से थोड़ा उपर मिलेगा design front देखेंगे क्या कुछ यह गाड़ी आपके साथ दे रही है dashboard front देखेंगे एक proper 7-setter की तरह इस गाड़ी को इस्तमाल किया जाता है petrol option यह गाड़ी दे रही है आपको boot space आप देख रहे है किस हिसाब साब को मिलेगा और design देखते है पहले गाड़ी का 4.4 मिटर लंबाई है इस गाड़ी की और अगर आप XL6 से से compare करेंगे तो 30 mm यह गाड़ी जादा लंबी है XL6 के मुकाबले उसी के साथ गाड़ी में क्या क्या मिलने वाला है तो यहाँ पर आप देखेंगे Toyota का बड़ी ऐसा लोगो वेलोस की ब्रैंडिंग पीछे आप देखेंगे कि आपको टेल लैम मिलता है जो कुछ इस तरीके से मिलेगा यह इसका प्लेटेनिया वाइट परल कलर ओप्शन देख रहे है जो कि बहुत ही बड़िया लग रहा है इस गाड़ी की एक और अच्छी चीज है कि इसमें जो ground clearance है जो आपको XL6 में थोड़ा कम मिलता है 180 mm का इसमें आपको 205 mm का ground clearance मिलता है पीछे से तो गाड़ी कही ना कही लैंड कुरूजर वाला look दे रहे थी लेकिन side profile से यहाँ पर जो आपको Innova high cross मिल रही है उसी के look मिल रहे है और बहुती सही तरीके से यहाँ पर इसके look को बनाया गिया है front profile माँ पाएंगे तो यहाँ पर जो Velos का अपना एक character है जो angry look है ना इसका जो muscular profile है वो आप notice करते हैं और बहुत बढ़िया लगती गाड़ी आगे से भी यहाँ पर देखिए क्या कुछ है पहले तो trapezoidal आपको यहाँ पर इसकी पूरी grill मिलने वाली है जो कि इस प्रकार देखेगी आपको Toyota का बढ़िया solo को कोई भीनेस में अटास के function है नहीं है वो अंदर चल के बताऊंगा लेकिन आप देखिए side में fog lamp आफ़ आफ़ किया गया है all LED आपको headlamps है side में भी headlamps है कुछ नीचे देखेंगे तो 205 mm का ground clearance मिलता है उसके हिजाब से गाड़ी का जो approach angle है बहुत प्यारा दिया गया है और side profile से यह कुछ आपके सामने गाड़ी आती है मैंने अब इसके lights सारी on करी है तो आपको idea लगे कि क्या यह गाड़ी अपने साथ दे रही है इस चीज को अलग market में इसलिए बनाए गिया है क्योंकि जो इसका bold appeal है ना front में बहुती cuts और crisis से भरा हुआ design इसका और अच्छा लगता है side में आएंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको Toyota की बड़िया branding उसी के साथ आपको किस तरीके के आज तोयोटा का अपना यहां पर पहला event हुआ है और इनने गाड़ी यहां पर दिखाई बहुत ही बढ़िया गाड़ी लगी आपको आप सीधे अंदर ले चलता हूँ इसके और बहुत बढ़िया चीज अंदर भी अंदर क्या पसंद करने वाली चीज़े न है यहां पर कुछ जो आपको लेन वाच फंक्शन है वो दिखाए गए दोर मगर देखे तो डोर वेट अच्छा मिलने वाला आपको यह इसका प्लस पॉइंट है बाखी अंदर देखेंगे यह कुछ इसका अच्छा सा आपको डैश्बोर्ड लगेगा आप यहां पर आप दे नेदरेट का फंक्शन है कोई भी संरूफ का उप्शन नहीं है लेके साथ लोगों ले जाने के लिए अच्छी स्पेसिंग यहां दी गई है इस साट देखेंगे पावर सीटिंग नहीं है बेसिक सीटिंग मिलेगी नीचे आप देखेंगे फॉरवर्ड कोलीजन मिटिकेश तो आपने बंद करा सबसे पहले देखेंगे आपको बड़ी आश्तार डैश्बोर्ड इसमें देखेगा आयार वीम नॉर्मल है यहां पर LED सिस्टम दिया गया है नॉर्मल सा आपको मीरर के सांद लाइट का कोई आप्शन नहीं है साथ में यह चीज है यह बहार से भी मेरी इसमें नजर गई थी यह फ्लोटिंग डिस्प्ले दी गई यह आठ इंच की उसके साथ ही गाड़ी में टोर्टल आपको सिर्फ दोई एर बैग मिल रहे है साइड में को एर बैग नहीं है और साथ में यहां पर थोड़ा सॉफ्ट टच है वेलोस की ब्रैंडिंग है इस इस टेरिंग में देखते हैं तो इस टेरिंग में भाईया टेल टेलिस्कोपिक दोनों फंक्शन यह टोर्टा की खासियत रहती है आटोमेटिक एसी है नीचे आप देखेंगे इस साइड का एर बैग आब बंद कर सकते हैं सीविल्टी का ऑप्शन पार्क रिवर्स को ऑप्शन भी दिया है एक नजर इसके इंजन बे पर ले चलता हूं तो क्यूंकि टोयोटा और सुजूकी के इंजन ही रहते हैं जो इनकी गाडियों को खास बनाते हैं अभी देखें लाइट्स ओफ हो गई तो इससाब से आपको पूरी लाइटिंग सर्ट आप इसमें मि 12cc ज्यादा है सुजूकी के मुकाबले पावर भी यहाँ पर 104 HP बना रहा है और टॉक है इसका 138 अनम का उसके लावग कोई डिफ्रेंस और नहीं है यहाँ पर बैटरी आप देखेंगे इतना एरिफिल्टर देखेंगे नीचे आपको कवरिंग नहीं ओपन मिलेगा और आपको बीच में तीन लोगे बैठने के स्पेस है मैंने इसका 7-7 वरजन ही जादा देखा है 6-7 का उप्शन मुझे अभी मिला है नहीं दिखाने को और रूफ में देखेंगे यहाँ पर AC-1 के सारे ऑप्शन इस प्रकार दिखेंगे लाइट के सारे ऑप्शन है ग्लोवर क टेक्सी में भी पास हो जाएगी क्योंकि टोयोटा कभी भी प्रैक्टिकालिटी में फेल नहीं होता है प्राइजिंग हां महेंगी हो सकती है बागी प्राइजिंग की बात की जा तो साड़े 10 लाग रुपे में आपको एक्सल सक दिख जाती है यह गाड़ी आपको 12-13 करना है यह नहीं होती है यह सुजुकी के साथ भी थोड़ी कमी है और यहां टोयोटा भी वही कर रही है पीछे दो लोगे बैठने की इतनी स्पेसिंग है इतना दिया जाएगा बागे जो बीच पर पैसंग जा रहे उसके लिए आपको 3-point की सीट बैल यहां ओफर की गई ह और यह कुछ आप देखेंगे बीचे का स्पेस चड़ने उतने के लिए इतना स्पेसिंग यहां से इनने बनाई है आपके सामने जो की इस प्रकार देखेगी आप चलते हैं गाड़ी के 3rd row सीटिंग की ओर बैट जुके हम 3rd row सीटिंग में तो यहां पना थोड़ा सा अगर वह वाला option मिलता जो किया यूज करती है हुंडा यूज करती है टॉपल हो जाए तो और अच्छा था डैश बोर इस प्रकार दिखेगा उपल लाइटिंग सटप है पीछे कोई भी एस इवेंट नहीं है तो यही सारी जो एस इवेंट है आपको मिल जोल के इस्तमान करने हो पीछे से अपना बूट भी एकसेस हो जाता है और में चीज है कि भाईया इस सीट को पीछे को लाने तो आगे वाला बंदा खुदी लाएगा तो यह सीटे मैं पूरी पीछे की ओर की थी तो उससे आप से मेरी हैट जैसे 6 फिट किया तो बिलकुल मामला खतम हो गया है अप यहां पर लाइनर है थोड़ा सा हार्ड यूस किया गया है तो यह चीज है बाकी बीच में पैसेंजर बैठेगा उसके लिए थी पॉंट सीट बेल्ट का इंतिजाम किया गया है एक चार्जर को सौकेट यहां रखा गया है आप मुझे बताएगे कि आप इस गाड़ी को 12-13 लाख रुपे बेस मोडल में लेना पसंद करेंगे यूँकि जब यह गाड़ी आएगी इसी रेट के आसपास आने वाली है जहां पर सेम जो और्टिका है 11 लाख रुपे के रेंज में इस गाड़ी से 2 लाख कम की प्राइसिंग में आपको सेम फीचर सेम सब कुल दे देग अब यहां पर टोर्टा के कुछ प्लांस मारूती के साम भी हो सकते हैं कि हम आपकी गाड़ी को रीबैच करेंगे लेकिन अभी यह गाड़ी का मुकाबला बड़ा मुश्किल है बड़ी साइसी गाड़ी एक प्रीमियम अपील है और एक ब्रैंड वैल्यू जूडी है और ए प्रें फिर आपकी ओल न्यू टोयोटा वेलोस और अपडेट लियाओंगा एक ऐसी इनने दिखाया था कि भाई नया कुछ आया हुआ है प्लैटीन यह वाइट पॉल कलर ऑप्शन है इसका रेड शेड मेंने कवर किया है वह आपको अलग वीडियो मिलेगी बखी यह चीज आपको गाड़ी कैसी लगी मिलता ऐसी और नई वोट के साथ जाते जाते आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आपको इस गाड़ी को रैंक करना है कमेंट्स में बताइए आपको गाड़ी कैसी लगी अगर बिलकुल पसंद नहीं तो 0 नंबर देना बहुत पसंद आई तो 10 नंब और कहीं न कहीं इनोवा वाली पूरी पूरी फीलिस गाड़ी के अंदर भरी हुई है तो मिलता है नई वीडियो के साथ तब तक के लिए जय हिंद जय भारत बंदे मात्रम गुड़ बाई